खेसारी लाल यादव की टीम मेंबर राजीव शर्मा कह रहे हैं कि जिन लोगों ने महेश पांडे के खिलाफ साजिश रचा था, जिसने महेश पांडे के साथ गलत किया, उनको बंद कमरे में दस लड़कों के साथ जाकर मारा, पीटा, डराया, धमकाया, उनके साथ जबरदस्ती किया, उस इंसान के साथ जल्द ही कोई अनहोनी होने वाली है, क्योंकि उसने एक ब्राह्मण के लड़के के साथ जबरदस्ती किया है, एक ब्राह्मण के लड़के को जबरदस्ती शराब पिलाया है, ब्राह्मण कुल के लड़के को नंगा करके माफी मंगवाया है और उसकी नंगी वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल किया है। ऐसे में जिस, जिन लोगों ने भी ऐसा किया है उनके साथ जल्द ही कोई घटना घट सकती है, या हो सकता है वो अपने प्रिय लोगों में से किसी एक को खो देंगे, या उनके जीवन का सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे जरूरी काम जो होने वाला होगा वो किसी न किसी कारण से रुक जाएगा और नहीं हो पाएगा। क्योंकि जब एक ब्राह्मण का श्राप लगता है तो सब कुछ सत्यानाश हो जाता है। अब राजीव शर्मा ने ये किसके लिए कहा, ये श्राप किसको दिया, ये तो उन्होंने खुलकर नहीं बताया, लेकिन राजीव शर्मा मीडिया में आकर अब कह रहे हैं कि, या यूं कह लें कि पवन सिंह के टीम के लोगों को श्राप दे रहे हैं कि जिन लोगों के इशारे पर ये सब किया गया है, जिसने ये सब किया है, उसके साथ जल्द ही कोई बड़ी अनहोनी हो सकती है। बाकी राजीव शर्मा का कहना है कि अगर महेश पांडे ने आरोही नाम की लड़की, किसी लड़की के साथ सेक्स चैट किया भी था, आरोही सिंह को होटल में अगर इंटरव्यू के बहाने सेक्स के इरादे से बुलाया भी था, और अगर महेश पांडे आरोही सिंह के साथ होटल में कुछ गलत करने गए भी थे, तो आरोही सिंह को महेश पांडे से बात करना चाहिए था, उनके खिलाफ कोई लीगल एक्शन लेना चाहिए था। जब आरोही सिंह को महेश पांडे का इरादा होटल में जाते ही समझ आ गया था तो उनको तुरंत पुलिस को इन्फॉर्म करना चाहिए था, पुलिस की मदद लेनी चाहिए थी, कोई लीगल एक्शन लेना चाहिए था। लेकिन आरोही सिंह ने विशाल सिंह को ही फोन करके क्यों बुलाया? बाकी राजीव शर्मा ने अपने इंटरव्यू में और क्या कुछ कहा है ये हम आपको आगे की वीडियो में विस्तार से बताते हैं, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। जब से भोजपुरी इंडस्ट्री में महेश पांडे वाला मैटर हुआ है, तब से खेसारी लाल यादव का दाहिना हाथ कहे जाने वाले राजीव शर्मा मीडिया में इन दिनों खूब नजर आ रहे हैं। इस मुद्दे पर सबसे ज्यादा इंटरव्यू राजीव शर्मा ही दे रहे हैं, जबकि राजीव शर्मा इससे पहले बहुत कम मीडिया में आकर बोलते थे। ऐसा नहीं है कि इससे पहले राजीव शर्मा ने कभी इंटरव्यू नहीं दिया, लेकिन इन दिनों खेसारी की टीम को अकेले राजीव शर्मा ही रिप्रेजेंट कर रहे हैं, बाकी लोग बिल्कुल शांत पड़े हुए हैं। इन दिनों बात बात पर खेसारी लाल यादव का समर्थन करने वाले अखिलेश कश्यप, खेसारी के भक्त कहे जाने वाले अखिलेश कश्यप, उनके मैनेजर विवेक सिंह तो मीडिया में आना ही बंद कर दिए हैं, वरना इससे पहले विवेक सिंह और अखिलेश कश्यप तो बात बात पर सोशल मीडिया पर लाइव आकर खेसारी के सपोर्ट में बोलते रहते थे, खेसारी का साइड लेते थे, उनके लिए विवादित पोस्ट करते रहते थे। लेकिन महेश पांडे वाले मैटर के बाद विवेक सिंह और खेसारी लाल यादव के राइटर अखिलेश कश्यप बहुत कम इंटरव्यू दे रहे हैं। इन, ये दोनों एकदम से शांत हो गए हैं। इधर बीच राजीव शर्मा अकेले ही कमान संभाले हुए हैं। बाकी राजीव शर्मा कह रहे हैं कि अगर खेसारी भैया को पवन भैया कुछ कहेंगे तो हम बर्दाश्त कर लेंगे, क्योंकि ये दोनों भाई की आपस की लड़ाई होगी, लेकिन अगर कोई यूट्यूबर कुछ कहता है और वो भी खेसारी भैया के खिलाफ, तो हम बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे। अगर कोई खेसारी भैया के खिलाफ कुछ बोलेगा, वीडियो में गंदी गंदी फोटो लगाएगा, उनको गंदी गंदी गाली देगा, तो हम ऐसे यूट्यूबरों के खिलाफ तुरंत एक्शन लेंगे, चाहे वो पवन सिंह का यूट्यूबर हो, पवन सिंह का यूट्यूबर हो या रितेश पांडे का यूट्यूबर हो, सबके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
उसके बाद जब Rajiv Sharma से पूछा गया कि आप लोग हमेशा कहते हैं कि खेसारी लाल यादव जातिवाद नहीं करते हैं, लेकिन इस साल के सावन में अपने जाति, अपने समाज के ऊपर अगर कोई गाना ले आया है तो वो है खेसारी लाल यादव, तो खेसारी ने ऐसा क्यों किया और ये सब कहाँ तक सही है? तो Rajiv Sharma ने कहा कि अपनी जाति के ऊपर गाना लाना गलत नहीं है, किसी दूसरी जाति को अपने गाने में नीचा दिखाना ये गलत है। और खेसारी भैया ने अपने गाने में किसी को नीचा नहीं दिखाया, वो तो सिर्फ अपने यादव समाज के भाइयों की डिमांड पर एक अहिरान बम गाना लेकर आए हैं, इसलिए उनका गाना गलत नहीं है। वो यादव समाज से हैं तो यादव जाति पर गाना गाएंगे, इसको आप जातिवाद नहीं कह सकते हैं और ना ही किसी दूसरे समाज को खेसारी लाल यादव के अहिरान बम गाने से कोई दिक्कत होनी चाहिए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भोजपुरी इंडस्ट्री में कोई ऐसा कलाकार नहीं होगा जो अपनी जात पर गाना नहीं लाया होगा, और यदि कोई कलाकार अपनी जात के ऊपर गाना नहीं लाया होगा तो ऐसे कलाकार के ऊपर धिक्कार है, उसको कलाकार कहलाने का कोई अधिकार नहीं है। बाकी राजीव ने खेसारी लाल यादव के विरोधियों के जवाब में कहा कि खेसारी भैया के विरोधियों को सिर्फ एक बहाना चाहिए ताकि वो खेसारी लाल यादव को किसी न किसी नए तरीके से बदनाम कर सके, इसलिए वो लोग जातिवाद का मोहरा बनाकर खेसारी लाल यादव पर हमला करते हैं। लेकिन सच्चाई यह है कि खेसारी भैया को हर जाति के लोग प्यार करते हैं, हर जाति के लोग उनको उनके साथ उठते बैठते हैं, उनकी टीम में हर जाति के लोग हैं, वो किसी भी जाति के साथ बैठकर खाना पीना खा लेते हैं। बाकी इसके साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।